सल्मान खान को यूहीं गॉड़ फादर नहीं माना जाता हर कोई कहता है कि सल्मान खान ने बुरे वक्त में उनका साथ दिया और ऐसे में अब इस लिस्ट में एक और बॉलिवुड के बड़े आक्टर का नाम शुमार हो गया है जी हां मैं बात कर रही हूँ बॉबी देउल की आप सभी को बता दू कि बावी देउल जो की काफी लंबे वक्त के लिए इंडस्ट्री से गायब हो गये थे हाल ही में अपने इंटर्वी के दरान उन्होंने काफी बाते रवील की जी हां बावी देउल ने साफ कहा कि मुझे काम ही नहीं मिल रहा था किस तरीके से सल्मान को उन्हें अपना क्रेडिट दिया है चली आपको बताती हूं सबसे पहले तो बॉलिवुड हंगामा को दिये इंटर्वी के दरान जब उन से पूछा गया कि क्यों आपने इतना वक्त लिया उस पर वो कहते हैं कि जब ही भी मैं कहीं बाहर दिखता था या बाहर फैन्स से म ही मिल रहा मुझे वैसे अच्छे रोल्स मिल ही नहीं रहे कि मैं सामने आकर उस प्रोजक्त पर काम कर सको लेकिन सलमान के वज़े से यह चेंज हुआ सलमान ने रेस थी में जब मुझे कास्ट गया वो अपने रिश्टतेदारों की, अपने दोस्तों की और जिस किसी की मदद कर सकते हैं, हर उस शक्सी मदद करते हैं. और इसलिए सलमान ने मेरी भी मदद की. खुद No.1 होने के बावजूद, सलमान कभी ही चखते नहीं हैं दूसरों की मदद करने में. बॉबी देवन ने ये तक कहा कि मेरे पास जब काम नहीं था सलमान आए उन्होंने मुझे कहा कि अब इसके बाद तुम्हारा करीर का दुबारा स्टार्ट होने वाला है तो बेटर गेट रेडी और कहीं ना कहीं वही हुआ रेस्थरी के बाद बैक तुबैक कई सारे किरदार जो है वो मुझे मिले और काफी हद तक OTT प्लाटफॉर्म्स ने जनता की नजरों में एक अक्टर की इमेज जो है उसको बदलने का काफी काम किया है वैल इन सारी बातों पर आपकी क्या है राय आप बताए पोपी स आपूर्म तक श्क्रदमंशनि प्लाटफ। अर्षार लाओ आपा अ यहां कोल अपूर्म्स रोगे ल्म चैनल के हम शर्मम्स यह यहीं हुआरक में अ conviction उस्थरी माई honoring author कि अर्भ अ रेस्षण मैंक ज Ale यहां जोर्यां सब्सक्राइब